तो इस समय की बड़ी खबर बिहार की राजनीति से निकलकर सामने आ रही है, जहां तेजस्वी यादव के मंत्री रामानंद यादव कहते हैं कि सुशील मोदी के संपत्ति की हम जांच कराएंगे। आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, क्योंकि अब तक कहा जाता था कि सीबीआई आ जाएगी, केंद्र सरकार ईडी को भेज देगी और तेजस्वी यादव पर छापेमारी करा देगी। लेकिन अब तेजस्वी यादव के सिपाही कह रहे हैं कि हम सुशील मोदी के संपत्ति की जांच कराएंगे। यानी कि अब सरकार में आने के बाद सुशील मोदी जो लगातार तेजस्वी यादव पर आरोप पर आरोप लगाए जा रहे हैं, तेजस्वी यादव के जो तमाम नेता हैं उन पर आरोप पर आरोप लगाए जा रहे हैं, अब उस सुशील मोदी के संपत्ति की जांच रामानंद यादव जो कि मंत्री हैं उन्होंने कराने का ऐलान कर दिया है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। सुशील मोदी पर कई प्रकार के आरोप रामानंद यादव ने लगाया है। रामानंद यादव ने कहा है कि दोनों भाई यानी कि सुशील मोदी और सुशील मोदी के भाई दोनों ने ईसाई लड़की से शादी की, दोनों ने क्रिश्चियन से शादी की और दोनों के दोनों ईसाइयों का जो जमीन था उसको हड़प लिया। रामानंद यादव की तरफ से आरोप लगाते हुए कहा गया कि सुशील मोदी ने जो खेतान मार्केट बनाया है वो भी ईसाई का जमीन है और उसको भी वो हाई कोर्ट से हार चुके हैं, लेकिन इतना दबंग है कि अब तक उन्होंने अपना कब्जा नहीं छोड़ा है। रामानंद यादव कहते हैं कि अब हम आदेश देंगे कि सुशील मोदी के संपत्ति की जांच की जाए कि आखिरकार इनके पास इतनी संपत्ति कैसे आ गई। आप ध्यान दीजिएगा कि सुशील मोदी पिछले एक सप्ताह से लगातार रोज मीडिया में आकर कह रहे हैं कि तेजस्वी यादव के फलानवा मंत्री पर फलानवा आरोप है, तो फलानवा मंत्री फरार चल रहा है, तो फलानवा मंत्री दोषी है। लेकिन अब सुशील मोदी पर उल्टा तेजस्वी यादव का वार कह लीजिए या कह लीजिए कि राजनीतिक हमला, कि अब उनके सिपाही कह रहे हैं कि सुशील मोदी के संपत्ति की हम जांच करेंगे कि उन्होंने अपने नाम पर, पत्नी के नाम पर, भाई के नाम पर, भाई की पत्नी के नाम पर कितना लूटा है, कितना जमीन कब्जा करके रखा हुआ है। सबसे खास बात रामानंद यादव कहते हैं कि सुशील मोदी की पत्नी भी ईसाई, जो सुशील मोदी के भाई हैं उनकी पत्नी भी ईसाई, और सुशील मोदी पर आरोप है कि इन्होंने ईसाइयों का, यानी कि किसी प्रकार का कोई ईसाई सोसाइटी होगा या किसी प्रकार का कोई ईसाइयों से जुड़ा हुआ चैरिटी वगैरह होगा, उनके जमीन पर ही कब्जा कर लिया, उनके जमीन पर उन्होंने खेतान मार्केट बनवा दिया। और बकायदा रामानंद यादव कहते हैं कि अब मंत्री के पावर से हम इसकी जांच कराएंगे। रामानंद यादव कहते हैं कि सुशील मोदी ने जिस जमीन को कब्जा कर रखा है वो ईसाई का जमीन है, और वहां पर पहले वह कहते हैं कि मेरे ही क्षेत्र में पड़ता था, जहां पर टीचर ट्रेनिंग के लिए वहां पर सेंटर खोला गया, बाद में उसको बंद कर दिया गया।
इसके बाद वह कहते हैं कि हरिश्चंद्र बन रहे हैं सुशील मोदी, सब पता लग जाएगा। मतलब कि अब रामानंद यादव पूरे मूड में है, तेजस्वी यादव के जो मंत्री हैं, जो उनके नेता हैं, या कह लीजिए कि उनके सिपाही हैं उनकी टीम में, अब वो पूरे मूड में हैं और सीबीआई ईडी को भुलाकर वह कहते हैं कि हम खुद सुशील मोदी के संपत्ति की जांच कराएंगे और निश्चित तौर पर अगर सुशील मोदी ने इसमें कुछ गड़बड़ी की होगी, अगर किसी प्रकार का कोई जमीन अपनी दबंगता के सहारे, सत्ता के सहारे लूटा होगा, कब्जा किया होगा, तब सुशील मोदी को अब यह भारी पड़ सकता है, क्योंकि राज की सत्ता में अब तेजस्वी और nitish kumar का राज है, तेजस्वी और nitish kumar की सरकार चल रही है और अब लग रहा है कि तेजस्वी यादव और nitish kumar ने हरी झंडी दे दी है कि अब आप लोग सुशील मोदी के खिलाफ जांच कीजिए, क्योंकि सुशील मोदी चुप होने का नाम नहीं ले रहे हैं। तो अब आगे देखना होगा कि सुशील मोदी के खिलाफ किस प्रकार से जांच आगे बढ़ती है, किस प्रकार से जांच होती है, और जांच होती है तो जो बात रामानंद यादव कह रहे हैं वह कितनी सही पाई जाती है, और अगर सुशील मोदी दोषी पाए जाते हैं, अगर सुशील मोदी ने वाकई में जमीन कब्जा किया है, तो फिर सुशील मोदी के ऊपर क्या कार्रवाई होती है। आगे जो कुछ नई जानकारी आएगी, भाजपा की तरफ से कुछ पलटवार किया जाएगा या सुशील मोदी अपनी सफाई में कुछ कहते हैं, जो कुछ भी नई जानकारी आएगी हम आप तक पहुंचाएंगे। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा, Facebook पेज को लाइक कीजिएगा, YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कैमरे पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।